तो देखो बच्चो अब हम करेंगे फिफ्ट वाला कुर्शन यह काफी इजी कुर्शन है बच्चो देखो मुझे क्या पुरूफ करना है मुझे पुरूफ करना है कि भाई ADB A, D, B है जो A, D, B, यह किसके एक्वल है? B, C, D के यह वाला मुझे यह प्रूफ करना है, यह प्रूफ करना है, ठीक है? और मुझे क्या प्रूफ करना है? D, A, C, D, A, C, यह वाला किसके? C, B, A, C, B, A, मतलब यह वाला पूर के, C, B, इस पूरे के, तो ध्यान से देखो मैं एक काम कर रहा हूँ, देखो मैं यह पूरा ले रहा हूँ, तो देखो मैं पहले, इंड ट्राइंगल, A, B, D, and A, B, C, है ना, मैं यह पूरा ट्राइंगल ल लेता हूँ, और इन दोनों को अगर मैं कॉंगरेंट कर देता हूँ, तो यह दोनों C, P, C, T से औव्यस सी बाते इक्वल आई जाएंगे, तो देखो पहले मैं यह वाला ट्राइंगल लेता हूँ, देखो मैं जिसको शेट कर रहा हूँ, यह वाला और फिर यह वाले जो A, B है, यह मेरे पर कॉमन साइड है देखो, है ना, और मेरे को एक और चीज गिवन है कि जो D, B है वो होगा, A, C के इक्वल यह भी मुझे गिवन है, और बच्चो देखो अब यह तीन चीज में हो चुका है, अब मैं बोल सकता हूँ कि भाई, ट्राइंगल A, B, D is congruent to A A, B, C, बोल सकता हूँ मैं, बिल्कुल बोल सकता हूँ, भाई, साइड, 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 साइड से congruent हो गया है, भाई, साइड, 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 अब ध्यान से देखे, बच्चो अब नहीं बोल सकता हूँ कि भाई, यह वह जो दोनों है ना यह CP CT से प्रूव हो जाएंगे तो देखो यह वाला इसके अंदर यह यह बी CP CT से हो जाएगा इक्वल और यह वाला पीछ नीचा वाला है यह बी CP CT से प्रूव हो जाएगा तो देखो कितना एजी हो गया यह question भी एक चीज को इसको कोंगरेंट किया आमेने तो देखो यh дум और इसके cpct से हो गया और यहallar इसके cpct से य χाव गया स्व फैसे पहले आपको cpct तभी लगएगा जब आपको क्वाइड करोगे थो आपने आपको या यह अन्सर 291 ंन्टा ना संट करतें Right कुस्छिन कंग्रेंड को